में आज जिससे मैं मिलवाने जा रहा हूँ वह है रूबी, जिन्होंने कठिन मेहनत करके NET और JRF की परीक्षा में शानदार सफलता प्राप्त की है। इन सफलताओं को उन्होंने किस तरह प्राप्त की है, इसे देखकर और सुनकर आप भी कुछ सीख ले सकते हैं। तो सबसे पहले रूबी, आपको बहुत बहुत बधाई और आप अपने प्रारंभिक शिक्षा के बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
धन्यवाद सर। मैं यही कहना चाहूँगी कि मैंने जो एमए पास की थी ना, वो 2018 में की थी। मतलब एक लंबा गैप हो गया छः साल का। और उस टाइम पे ना मतलब जब एमए पास की थी ना मैंने, तो थोड़ा मतलब पढ़ा मैंने, पर मुझे ना ये ना कॉन्फिडेंट नहीं आ रहा था। मुझे ऐसा लगता था ना कि जब मैं ही नहीं कॉन्फिडेंट हूँ तो मैं आगे क्या पढ़ाऊँगी। तो इसीलिए ना धीरे धीरे मेरा ना इंटरेस्ट खत्म होता गया पढ़ाई की तरफ। तो मैंने ना जॉब करनी स्टार्ट कर दी प्राइवेट सेक्टर में। चार साल मैंने वहाँ पे जॉब की, चार पाँच साल। फिर मेरा फ्रेंड है आदर्श, उसका हुआ पीएचडी में, तो एक ना होप जगी कि हाँ हो सकता है मेरा भी। तो जब उसका हुआ ना, तो मैंने कहा मैं जॉब छोड़ रही हूँ, मैं भी दोबारा कंटिन्यू कर रही हूँ पढ़ाई। तो ना उसने बोला ठीक है, उसे खुशी भी हुई कि मैंने पढ़ाई छोड़ दी, क्योंकि वो हमेशा ना सपोर्ट करता था कि तू पढ़ पढ़। तो मैंने कहा ठीक है। तो फिर उसने ही ना मतलब जब मैंने बोला तो उसने ही बोला कि कोचिंग ज्वाइन कर ले। उसी ने ही मतलब कहीं से ढूंढ के आपका नंबर आपका नंबर दिया और खुद ही कांटेक्ट करके बात कराई। तो जब आपके पास पढ़ने लग गई ना, मतलब पढ़ती तो थी पर एक कॉन्फिडेंट नहीं बिल्ड हो पाता था कि कैसे आगे मतलब अपनी बातें कैसे कही जाए। तो फिर आपसे आपकी कोचिंग में एडमिशन लिया, आपने पढ़ाना स्टार्ट किया, तो एक कॉन्फिडेंट बिल्ड होने लग गया कि हाँ मैं भी पढ़ा सकती हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
और उसके ही कारण अ, मेरा रिजल्ट हुआ इस बार।
बहुत बढ़िया। एक सवाल और प्राय हमने पूछता हूँ कि जो है कोचिंग ज्वाइन करने से पहले और बाद में आपने अपने आप में क्या बदलाव देखा?
हाँ। बहुत सारा बदलाव हुआ है मेरे अंदर। एक तो ना एक अनुशासन जो होता है वो बन जाता है कि हमें पढ़ना ही है, क्योंकि अगर अ, मैं पहले भी पढ़ती थी, एक अनुशासन के तहत नहीं पढ़ती थी, कभी पढ़ लिया मन किया, कभी मन किया नहीं पढ़ा, और जो पढ़ा भी तो वो याद नहीं हो पाता था। बट जब कोचिंग स्टार्ट करी मैंने तो वो अनुशासन बना और एक टारगेट था कि हाँ रोज पढ़ना है, और कॉन्फिडेंट धीरे धीरे बिल्ड होने लग गया कि हाँ मुझे मतलब आता है अब। आदि काल आता है, भक्ति काल आता है, रीति काल आता है, आधुनिक काल आता है। ये कॉन्फिडेंट बिल्ड होने लग गया, इनकी पृष्ठभूमि पता चली, सब कुछ मतलब अगर अब कोई मेरे से पूछना स्टार्ट करे तो मैं आराम से बता सकती हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। एक सवाल और है, खास करके ऑब्जेक्टिव सेक्शन में अपने कोडिंग का क्या योगदान रहता है? खासकर मैं बच्चों को देखता हूँ, वो कहता है कि सर एक दो सेक्शन का करवा देंगे, उसके बाद नहीं करवाएँगे। अब तो संपूर्ण साहित्य पढ़ा है, आपका क्या दृष्टिकोण है?
कोडिंग का सर बहुत मतलब इसमें जैसे कोडिंग से ना हमें अगर हमें डायरेक्ट हम रचना याद करते हैं ना तो हमें वो परफेक्ट ना माइंड में ना सेट नहीं होती है। कोडिंग की तरह ना एक कहानी बन जाती है और एक कहानी जो होती है ना हमें बड़ी जल्दी ना हमारे मस्तिष्क में छप जाती है। तो कोडिंग से ना हमें वो रचनाएँ ना याद रहती है। अगर हम रचनाएँ भी भूल जाए ना पर हमें कोडिंग जो अ, कहानी की तरह होती है वो याद आती रहती है कि नहीं ये होगा ये होगा, हमने ये पहले पढ़ा था, ये ऐस, ये बाद में पढ़ा था, तो उससे ना पूरा क्रम बन जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। आप खास करके <clears throat> उन नए छात्रों को जो आज भी भटक रहे हैं, उसे अच्छे कोचिंग की तलाश है, उन छात्र और छात्राओं को आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगी एक बार आओ सर के पास डेमो क्लास लो, अगर तुम्हें अच्छा लगे तो कंटिन्यू करो। वैसे तो अच्छा ही लगेगा क्योंकि आपके पास जितने भी डेमो क्लास के लिए आते हैं उनमें से बहुत कम ही ऐसे होते हैं जो नहीं लेते क्लास, पर कंटिन्यू कर लेते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। 90% बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पढ़ना होता है वो जरूर, और अपने यहाँ तो वन वीक से भी ज़्यादा डेमो क्लास मिलता है, आराम से आप क्लास लीजिए, समझ आए तो ज्वाइन कीजिए और समझ आए तो नहीं ज्वाइन कीजिए।
हाँ। जी।
एक सवाल और है, खास करके <clears throat> ऑनलाइन छात्रों को मैं देखता हूँ उनमें विश्वास नहीं जग पाता है, उनके बारे में आपका क्या कहना है?
जी बिल्कुल। ऑनलाइन छात्रों के सर वो होता है ऑनलाइन में ये क्या होता है ना कि कैमरा ऑन करके पढ़े ना तो पूरा फोकस बना रहता है, उससे कॉन्फिडेंट भी बिल्ड होता है। और एक ग्रुप डिस्कशन होता है ना, वो हेल्दी ग्रुप डिस्कशन होता है, उसमें ना हम अ, मतलब चाहे तो डिबेट कर सकते हैं, चाहे लोगों से मतलब जो भी हमारे ग्रुप में है उनसे पूछ सकते हैं। अगर हम कैमरा ऑफ करके कुछ और काम कर रहे हैं तो वो कॉन्फिडेंट बिल्ड नहीं हो पाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। खास करके अपना जो सैटरडे क्लास होता है, सैटरडे क्लास का किस तरह का योगदान आप मानते हैं?
हम्म। सर इसका बहुत मतलब बहुत योगदान होता है इसमें ना सभी बच्चे इंक्लूड होते हैं। अगर हमें कुछ चीज़ भी नहीं मालूम है तो जो अदर होते हैं उनके थ्रू हमें वो चीज़ें मालूम चलती है। ऐसा होता है कि हमें जितना पता है हम उतना ही मान लेते हैं कि ठीक है, पर जब डिस्कशन होता है ना नई नई चीज़ें सुनने को मिलती है, कुछ नया पता चलता है, ये सब। और ग्रुप डिस्कशन से ये भी होता है जो हमसे छूट जाता है याद किए बिना, तो हम वो डिस्कशन में उसे कवर कर लेते हैं। एक तरीके से पूरा पीछे का रिवीजन हो जाता है आगे तक, और वो स्थायी बन जाता है।
बिल बिल्कुल बिल्कुल। एक सवाल और है कि <clears throat> आपने किस तरह प्रथम पत्र और द्वितीय पत्र में मैनेजमेंट किया?
पहले मैंने सब सेकंड पेपर उठाया था करने के लिए, क्योंकि उ- उस वो लेंथी पेपर होता है, तो मैंने पहले वो वाला पेपर उठाया, पूरा अटेम्प्ट किया। फिर दूसरा पेपर उठाया, सॉरी फर्स्ट पेपर उठाया, उसमें से पहले जो गद्यांश होता है वो किया, फिर आगे क्वेश्चन कंटिन्यू करे।
बिल्कुल बिल्कुल। एक सवाल और है, बहुत सारे बच्चों को देखता हूँ मैं अपने पास ही, वो हिंदी लिटरेचर तो मेरे पास पढ़ते हैं लेकिन फर्स्ट पेपर पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, तो इन छात्र और छात्राओं को आप क्या कहना चाहोगे?
अ, इसके लिए सर मतलब अगर मैं उनका फर्स्ट पेपर सही है पर उसमें एक है एक नहीं, अगर सेकंड पेपर सही है उनका मर, मगर फर्स्ट पेपर में भी है एक, उन्हें इतने मिनिमम नंबर लाने होते हैं तभी मतलब पास हो पाते हैं। तो उनके लिए भी ये है कि दोनों पेपर पे ही फोकस करें।
बिल्कुल बिल्कुल। तो <clears throat> दोनों पेपर में एक अप्रोच का होना बहुत जरूरी है। हम क्या करते हैं कि एक सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस्ड हो जाते हैं, खास करके मैं हिंदी में देखता हूँ बच्चे हिंदी पर फोकस्ड हो गए, फर्स्ट पेपर पर उन्होंने काम नहीं किया, तो फर्स्ट पेपर में बहुत कम स्कोर हो जाता है, और जबकि रिजल्ट दोनों मिला करके बनता है।
बिल्कुल।
इस बार भी आपने देखा होगा, तो इस बार तो सीधे सीधे रिजल्ट दिया है, परसेंटाइल नहीं लिया है, तो दोनों मिला करके बनता है।
जी।
और बहुत बहुत धन्यवाद रूबी, आपने समय निकाला, बेशकीमती समय निकाला। और मैं उन सारे दर्शकों, उन छात्रों को कहना चाहूँगा कि अगर आप जून में पेपर देना चाहते हैं तो अभी से लग जाइए और एक अच्छे कोचिंग की तलाश कीजिए। और अगर मेरे पास लगता है आप 10 क्लास लीजिए, 10 क्लास तो मैं मिनिमम फ्री देता हूँ, क्लास लेकर देखिए, अगर पसंद आए तो कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है, आप लेकर देखिए, पसंद आए तो ज्वाइन कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद रूबी, आपने समय निकाला और हम्म,।